सर्दियों का मौसम अब धीरे धीरे जा रहा है तो मार्केट में से भी इस तरह की हरी भरी सब्ज़ियाँ भी धीरे धीरे गायब हो जाएँगी। अभी थोड़ी बहुत मिल रही हैं, लेकिन थोड़े ही दिनों बाद इस तरह की सब्ज़ियाँ मार्केट में नहीं दिखेंगी। तो कल मैं गई थी मार्केट और लेके आ गई बहुत सारी हरी भरी सब्ज़ियाँ। सब्जियों को मैंने धो के रख दिया है बाहर सुखाने के लिए और सब्जियों में मैं लेके आई हूँ आज हरी वाली प्याज। तो हरी वाली प्याज से आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी वाली सब्ज़ी और कढ़ी। ये बहुत ही आसान और सिंपल रेसिपी है, फटाफट से बन जाती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। ये रेसिपी मुझे मेरी सासू माँ ने सिखाई थी, तब से मैं इसे बना रही हूँ। मुझे तो ये सब्ज़ी और कढ़ी दोनों ही बहुत पसंद है और मेरे बच्चों को भी। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए हरी प्याज। तो हरी प्याज को इस तरह आगे से काट लेना है और इसके जो एक्स्ट्रा छिलके हैं वो निकाल लेने हैं, क्योंकि ये छिलके हम काटते हैं तो कटते नहीं हैं और खाने में भी आएँगे तो अच्छे नहीं लगेंगे। तो ऊपर का जो छिलका है वो निकाल लेना है और बाकी की प्याज को हम कट कर लेंगे। तो इस तरह पहले मैंने ऊपर का पार्ट कट कर लिया है और लास्ट में मैं जो ग्रीन वाला पार्ट है उसे साथ में कट कर लूँगी। लेकिन उससे पहले हरी प्याज के नीचे वाले ये जो पार्ट है उसे भी हमें हटाना होगा, क्योंकि वो थोड़े से पके रहते हैं और थोड़े गंदे भी होते हैं, तो उसे हम निकाल लेंगे। और ये सारी प्याज को हम एकदम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। सर्दियों में ये रेसिपी मेरे घर पे बहुत बार बनती है, क्योंकि ये बहुत ही सिंपल है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है, इसीलिए मैं इसे बार बार बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने सारी प्याज को कट कर लिया है। यहाँ पे मैंने तकरीबन 200 से 250 ग्राम जितनी प्याज ली है। और अब ले लेते हैं एक बर्तन और उसमें भर देते हैं थोड़ा सा पानी, क्योंकि यहाँ पे हमें मेथी भी चाहिए। तो मेथी के ऊपर बहुत ही मिट्टी और धूल होती है, तो उसे धोना बहुत ही ज़रूरी है। तो बर्तन में थोड़ा सा पानी ले लिया है और उसके अंदर डाल दी है दो मुट्ठी भर के मेथी और उसे पानी से अच्छे से दो से तीन बार हमें धो लेना है। ये जो सब्ज़ी हम बनाने वाले हैं वो बहुत ही हेल्दी बनने वाली है, क्योंकि इसके अंदर हम बहुत सारी हरी सब्जियों का यूज़ कर रहे हैं। तो चलिए मेथी भी मैंने अच्छे से धो ली है और अब एक किचन टाल ले लिया है और उसके ऊपर ये जो मेथी की भाजी है उसे हम फैला लेंगे, ताकि मेथी का सारा पानी एब्जॉर्ब हो जाए और वो अच्छे से ड्राई हो जाए। और अब ले लिया है एक टमाटर, उसे भी मैंने अच्छे से धो लिया है। हरी प्याज की सब्ज़ी और कढ़ी के साथ बाजरे की रोटी बहुत ही अच्छी लगती है, लेकिन मेरे बच्चों को बाजरे की रोटी इतनी पसंद नहीं है, तो मैं उनके लिए रोटी बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने रोटी के लिए आटा गूंथ लिया है और चलिए अब हमारी मेथी भी अच्छे से ड्राई हो गई है, तो उसे भी हम अच्छे से कट कर लेते हैं। तो मेथी को भी हमें एकदम बारीक बारीक चॉप कर लेना है। यहाँ पे हम जितनी भी सब्जियाँ ले रहे हैं वो सर्दियों में ही मिलती है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिए। अभी मार्केट में मिल रही हैं सब्जियाँ, तो फटाफट से लेके आइए और ये वाली रेसिपी बना दीजिए। यकीन मानिए आपके घर में सबको पसंद आएगी और बहुत ही आसान तरीके से फटाफट से बन भी जाएगी। तो चलिए मेथी को भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है और टमाटर को भी बारीक चॉप कर लिया है। ये रेसिपी बहुत ही कम टाइम में फटाफट से बन जाती है, तो हमारा टाइम तो बचता ही है, लेकिन घर में सब हेल्दी भी खा लेते हैं।
तो चलिए अब हमारी सारी सब्ज़ियाँ वगैरह कट हो चुका है। तो अब मैंने ले ली है एक पतीली। तो एक ही बर्तन में हम दोनों चीज़ें बनाएँगे, सब्ज़ी भी बनाएँगे और कढ़ी भी। तो सबसे पहले हम बना लेते हैं सब्ज़ी। तो सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो चम्मच जितना तेल ले लिया है और उसे गर्म करने के लिए रख दिया है। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए, फिर उसके अंदर डाल देंगे राई और थोड़ा सा ज़ीरा। राई और ज़ीरा फूट जाए, फिर उसके अंदर डाल देंगे दो चम्मच भर के अदरक, मिर्च और लहसुन का पेस्ट। ये पेस्ट बनाने के लिए मैंने अदरक, मिर्च और लहसुन के साथ जो हरे वाली धनिया आती है, उसके पीछे वाली डंठल ले ली है, ताकि उससे उसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आए और ये जो डंठल है वो भी वेस्ट ना जाए, उसका भी जो गुण है वो हमारी सब्ज़ी में आ जाए। अदरक, मिर्च और लहसुन के पेस्ट को हमें एक से दो मिनट के लिए भून लेना है और फिर इसके अंदर ऐड कर देंगे मेथी की भाजी। और गैस की फ्लेम को हम एकदम लो रखेंगे और मेथी की भाजी को भी हम एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। एक से दो मिनट में एकदम सॉफ्ट हो जाएगी और फिर उसके अंदर डाल देंगे टमाटर। और टमाटर डालने के बाद उसे अच्छे से फिर से मिक्स कर लेना है। और अब कर देंगे थोड़े से मसाले। तो मसालों में मैंने ले लिया है नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेना है। एक चम्मच लेनी है हल्दी, एक से डेढ़ चम्मच धनिया जीरा पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये वाली सब्ज़ी में ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते हैं, एकदम सिंपल बनती है, लेकिन इसके बावजूद ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने और लास्ट में डाल देंगे ये हरी प्याज जो हमने काट के रखी थी और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कोई भी रेसिपी हम जितनी सिंपल बनाएँगे उतनी टेस्टी बनेगी। तो ये मैं एकदम मेरी सासू माँ जिस तरह बनाती थी उस तरह ही बना रही हूँ। तो चलिए हमने सब्ज़ी बनाने के लिए रख दी है, गैस की फ्लेम को एकदम लो रखा है और उसे ढक के हम पकने के लिए छोड़ देंगे। पाँच से सात मिनट में अच्छे से पक जाएगी। तब तक हम कढ़ी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी भर के ले लिया है खट्टा दही और उसके अंदर ऐड करूँगी मैं तीन से चार कटोरी भर के पानी। तो यहाँ पे मैंने चार कटोरी पानी लिया है। आपको जितनी कढ़ी बनानी है उतनी क्वांटिटी में आप पानी और दही ले लें। तो एक कटोरी दही और चार कटोरी पानी इस तरह का रेशियो रहेगा। और इसके अंदर ऐड कर देंगे बेसन। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच भर के बेसन लिया है। ये रेशियो आप फॉलो करोगे तो आपकी कढ़ी एकदम परफेक्ट बनेगी, ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं बनेगी और ज़्यादा पतली भी नहीं बनेगी। अब बेसन, दही और पानी को मिक्स करने के लिए मैंने इसके अंदर थोड़ा सा ब्लेंडर चला लिया है। आप इसे विस्कर से भी मिक्स कर सकते हो, लेकिन ब्लेंडर से जो बेसन है उसके लम्स नहीं रहेंगे, अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे बीच में मैंने सब्ज़ी को भी चेक कर लिया है। अभी एक दो मिनट में अच्छे से पक जाएगी। तब तक मैं काट लेती हूँ सलाद। ये कढ़ी और सब्ज़ी के साथ मूली का सलाद बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैंने साथ में गाजर और बीट भी ले लिए हैं और इन्हें अच्छे से छील के कट कर लिया है। अब सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए सब्ज़ी में बिल्कुल भी पानी नहीं है और सब्ज़ी हमारी अच्छे से पक गई है।
तो सब्ज़ी को निकाल लेते हैं कटोरी में। सारी सब्ज़ी हम नहीं निकालेंगे, थोड़ी सब्ज़ी हम रहने देंगे। तो सब्ज़ी मैंने निकाल ली है कटोरी में और थोड़ी सी सब्ज़ी मैंने इसमें ही बचा ली है। और अब इसके अंदर ही हम जो कढ़ी का बैटर बनाया था, जो मिक्स किया था हमने कढ़ी के लिए, वो इसके अंदर डाल देंगे। तो सारा कढ़ी का मिक्सचर हमें इसके अंदर डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी इसे हमें एकदम हाई फ्लेम पे पकाना है, लेकिन कंटिन्यूसली चलाते हुए। अगर आप इसको छोड़ दोगे तो नीचे से ये जलने लगेगी। इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि हमने कढ़ी के जो बैटर बनाया था उसके अंदर नमक नहीं ऐड किया है, तो इसके अंदर हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। और मसाले करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सब्जियों के अंदर ऑलरेडी सब कुछ है। चलिए कढ़ी में एक उबाल आ गया है और उसके ऊपर से हमने डाल दी है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से कढ़ी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। कढ़ी में एक उबाल आ जाए, फिर गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे और उसे ढक के एक से दो मिनट के लिए हम और पकने देंगे। कढ़ी जितनी उबलती है उसका टेस्ट उतना ही बढ़ता है, इसीलिए कढ़ी को थोड़ा ज़्यादा उबालेंगे। कढ़ी को हमें दो से तीन मिनट और उबलने देना है। तो चलिए कढ़ी हमारी उबल रही है, तब तक बना लेते हैं रोटियाँ। तो रोटियाँ बनाने के लिए मैंने रख दिया है तवी को गैस के ऊपर और तवी को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। ठंडी होगी तभी हमारी तो रोटियाँ हमारी परफेक्ट नहीं बनेगी। और रोटी बनाने में एक ध्यान आपको रखना है कि आपकी जो डो है, जो रोटी का हमने आटा गूंथा है, वो एकदम सॉफ्ट होना चाहिए। आप जैसा आटा गूंथोगे आपकी रोटियाँ भी वैसी ही बनेगी। तो आप सॉफ्ट आटा गूंथ रहे हो तो आपकी रोटियाँ भी सॉफ्ट बनेगी। अगर आटा आपका हार्ड होगा तो आपकी रोटियाँ भी थोड़ी कड़क बनेगी। तो रोटी बनाने में हमें ख़ास ध्यान ये रखना है कि हमारा आटा एकदम सॉफ्ट हो। आटा सॉफ्ट होगा तो रोटियाँ ऑटोमेटिकली सॉफ्ट ही बनेगी। दो से तीन मिनट हो चुके हैं और हमारी कढ़ी अच्छे से उबल गई है तो मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। और यहाँ पे हमारी रोटियाँ भी तैयार हैं। आप देख सकते हो कि गुब्बारे की तरह हमारी रोटियाँ फूल रही हैं। एकदम सॉफ्ट रोटी बनी है। अभी मैं सिर्फ दो ही रोटियाँ बना रही हूँ, बाकी रोटियाँ मैं बाद में बनाऊँगी, क्रिशा स्कूल से आएगी तब। क्योंकि गरम-गरम रोटी खाने में बहुत ही मज़ा आता है, तो मैं तो बच्चों को गरम-गरम ही बना के खिलाती हूँ। तो चलिए अब इसके ऊपर लगा देते हैं थोड़ा सा घी और थाली परोस देते हैं। तो यहाँ पे मैंने निकाल ली है कढ़ी, थोड़ी सी सब्ज़ी, सलाद और रोटी। तो ये देखिए सिंपल सी थाली हमारी बनके रेडी है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही हेल्दी है। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।